हालो फ्रेंग्स वेलकम यू आल आजमा आपको जो वीडियो लिखे बात करेंगे दा लीडर दा मार्केट लीडर की बारे में देखे मार्केट में जैसे पर्टिकुलर एक इंडस्ट्री है वहाँ पे बहुत सारे पार्टिसिपेंट होंगे बहुत सारे ऐसी कंपनी जो उस इ कई बार ऐसे देखने को मिलेगा कि एक कंपनी की बिलकुल चपरदस्थ हिस्सेदारी है बाकी बहुत ही कम मातरम है तो ऐसी इंडस्ट्री में चलिए देखते हैं इस मार्केट लीडर स्टॉक को समझेंगे काफी डिटेल में और आगे बढ़ने से पहले मां आपको बता प्राइस एक्षिन की सीरीज अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो मैं आपको यही कहूंगा स्टार्ट कर लीजेश को देखना समझना और प्रैक्टिस करना प्रैक्टिस बहुत इंपोर्टेंट है जी हां आज हम बात करने वाल हैं कंप्यूटर एस मैनेजमेंट सर्वि तो देखिए जैसे कि market में बहुत सारे mutual funds होते हैं आपने नाम सुना होगा तो उनको services provide कर रहा है यानि कि जैसे dividend processing का हो गया transaction origination interface हो गया payments related हो गया transaction execution यह सारी चीजे बहुत सारी services internally आपको क्या लगता है कि आप जब कोई भी mutual fund buy करते हो वो कहा manage हो रहा है कैसे manage हो रहा है कैस पैसे deductory वो सारी backend पे कई चीजे काम कर रही होती है तो उसमें कहुत सारी services जो है यह इंडिया का largest RTA मैं कहूंगा इसको यह provide कराता है और इंडिया के अंदर अभी आपको लगना होगा यह market में धीदे धीदे करके number of participant बढ़ते जा रहे हैं यानि कि बहुत सारी मैं कहूंग लोग market में interested होते जा रहे हैं कुछ directly market में आ जा रहे हैं कुछ mutual fund के जरीए market में आ रहे हैं कुछ LIC के जरीए market में आ रहे हैं आपको कि LIC भी तो market में invest करता है तो बहुत सारे लोग धिरे-धिरे करके participant बनते जा रहे हैं और यह आने वाले time पर क्योंगे इंडिया में growth है त mutual fund companies को और बहुत सारी mutual fund अगर आप देखो यहां पर यह company टॉप और टॉप फाइब mutual fund और दस आउट आउट आफ यह 15 largest mutual fund उनको service प्रोवाइड कर आती है और कितनी 18 साल का average relationship है 10 largest clients के साथ अगर बड़े-बड़े नाम को देखा जाए तो SDFC Asset Management ICIC Potential देख रहे हैं आदित सबका काम यही है देखिए the top 41 AMCs are serviced by the four जो है ना जो टॉप AMC है वो चार आटी है majorly उसमें से 70% market share जो है camps का है 70% का market share और बाके कावी का है 27% और उसके लावा देखिए 70 यही दो major है कावी और camps का है major यहाँ पर बिल्कुल टॉप में leading from the front सबसे आगे यही जा रहा है इस सेक्टर में तो चलिए यह तो हमने detail को समझा और क्यों यह stock radar में है उसको समझेंगे थोड़ी देर पहले हम चर्चा कर रहे थे क्रिटी के प्रेस्टीज के अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा तो उसको देख लेना कैम्स के बारे में हम काफी टाइम से चर्चा कर रहे हैं कैम्स को अगर आप देखोगे तो बहुत ही बहातरीन एक divergence की situation इसने दी थी उसके बाद एक consolidation देखने को मिल रहा और साइडवेज जो है चल रहा है यह अपर बॉड़ी और यह लोवर बॉड़ी और मार्केट इस तरीके से यहां पर consolidate कर रहा है को मीट करेंगे यह जो करेक्शन चल रही है यहां पर जल्द से जल्द ब्रेक आउट आया और एक नए लवल पर हमको यह लेके जाए तो मार्केट में सतर प्रतिशत की हिस्तेदारी इस कंपनी किया है तो धमाल तो मचाएगा ही अब देख सकते हो weekly पे बहुत ही healthy correction मैं इसको कहूंगा आप देखिए ग्यारा बारा सो में open हुआ था और देखिए कहां से कहां गया फिर एक healthy correction अब उमीद होगी अब आप यह इंडिया के अंदर यह मान के चले कि दिखें मार्केट में पार्टिसेपेंट डालेक्ट पार्टिसेपेंट म्यूचल फंड के जरी पार्टिसेपेंट बढ़ते जा रहे हैं और जो asset under management है mutual funds के अंदर कोई कमी नहीं है कोई कमी नहीं है तो आने वाले टाइम पे और बढ़ बहुत ही important मैं कहूंगा consolidation और उमीद करेंगे कि जल्द से जल्द यह consolidation पार हो लेकिन कई बार क्या होता देखिए जब यह consolidation आती है न कई पर price फिर से यहां पे यानि की cycle तो already start है यहां पे strong support zone का का काम करता है तो अगर यह consolidation आता है तो यह हमारे लिए बहुत important zone रहेगा एक strong support zone क्योंकि cycle जो है already started है पर जब यहां से rally करता है तो फिर एक full energy gain करके इस level लेकिन कई बार हम entry करते हैं एक proper stop loss के साथ जैसे मानलो मैं आपको generally हम जब daily में हमारी cycle start होती है क्योंकि हम बड़े time frame के साब से जाते हैं तो हमारे stop loss is deep होते हैं मानलो हमने यहां पे 2300 यह 2400 के आस पास है क्योंकि हम target बड़ा कर रहे हैं तो इकना stop loss हमारा होता है बड़े time frame के साब से जब चलते हैं लेकिन मानलो अगर आपने यहां पर break करते हैं यहां पर सब्सक्राइब होता है तो मैं कहूंगा आपका प्लाइन फेल हो चुका है तो जब भी प्लाइन फेल होता है तो निकल जाने चाहिए अभी तो consolidation चल रही है अभी यह stop loss यह भी नहीं हिट हुआ है यह भी नहीं हुट हुआ और अपना डीप stop loss तो अल्रडी यह safe zone में है तो यहां पर क्या होता है जैसे यहां पर per share के इसाब से आप risk को calculate कीजिए and position size should be as per this risk otherwise क्या होगा कि position size ज्यादा होगा तो आप stop loss को भी handle नहीं कर पाओगे क्यों आपको जल्दी निकलना पड़ेगा क्यों वह loss देखके आप डर जाओगे अगर यह situation में आता है तो इसलिए हमेशा risk को manage करना है risk को समझना है कितना risk है उसके base पे आपको आगे बढ़ना है तो ऐसे situation में क्या होता जैब रिस्क यहां पे आप entry ले रहे हो cycle की start होने में यह आपका stop loss है और अभी ज्यादा दूर नहीं निकला इसलिए जैसे दूरी बढ़ती रहती है तो हमारा risk जो है वह बढ़ता रहत है इसलिए दूरी सही जाए ना मालने हम लास्ट इसके बात करते हैं आपने अंट्री लिए अल्मोस्ट 2500 के आसपास और आपका stop loss था अल्मोस्ट 2100 के आसपास तो आपको पता है प्लान फेल हो चुका है निकलता है close मिल चुका है इसके नीचे तो निकलना है तो निकलना है समझ यह पार को तो निकलना है तो निकलना दुबारा अपॉर्चुनटी मिलेगी दुबारा मौका मिलेगा अभी के टाइम पिर निकलना है तो इस शुड भी तर रिसकम मैनेजमें उसको आपको बहुती टैटली फालो भी करना होता है वाइंड अप करता हूं वीडियो को और उमीद करता हूं आपको समझ मैं जरूर आगा वीडियो अच्छा लागा तो शेयर जरूर कीजिए लाइक कीजिए प्राइक सेक्शन सिखते रहिए प्रैक्टिस की करते रहिए और थैंक्यू थैंक्यू पर वाचिंग दा वीडियो